तो दोस्तों, आज का ये जो वीडियो होने वाला है, इसमें हम ये जानेंगे कि अगर आप 2024 में अपने घर के अंदर WPC डोर लगवाने के बारे में सोच रहे हो तो ये वीडियो आपको पूरा जरूर देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि ये WPC doors क्या होते हैं। उसके बाद हम ये जानेंगे कि ये जो WPC doors है, इन्हें लगवाने के लिए हमें कितना खर्चा आ सकता है, और साथ में हम ये भी जानेंगे कि ये जो WPC doors है, इनके क्या क्या एडवांटेजेस होते हैं, और जब भी हम इन डोर को लेने वाले हैं तो हमें कौन कौन से पॉइंट की तरफ ध्यान देना है जिससे कि हम अच्छे क्वालिटी के WPC डोर ले सके। और जाहिर सी बात है, ये जो WPC डोर है, इनके कुछ डिसएडवांटेजेस भी हो सकते हैं, तो वो भी आपको इन डोर को लेने से पहले कंसिडर करना जरूरी होता है। तो इन सभी चीजों को जानने के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि आखिर ये WPC डोर किस चीज से बनाए जाते हैं। जब भी आप WPC का फुल फॉर्म देखते हो तो आपको बहुत सारी चीजों का अंदाजा आ जाता है। WPC का फुल फॉर्म होता है वुड प्लास्टिक कंपोजिशन, यानी कि इन्हें बनाने के लिए वुडन पाउडर और PVC मटेरियल का इस्तेमाल किया जाता है। अब ये जो WPC का मटेरियल है, इसमें आपको डोर शटर और डोर फ्रेम दोनों चीजें मिल जाती है। तो अब यहाँ पर जानने वाली बात यह है कि इन WPC डोर को लगाने के लिए आपको कितना खर्च आ सकता है, और उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि जब भी आप इस डोर को लेने वाले हो तो कौन सी इंपॉर्टेंट चीज है जिसे आपको कभी भी अवॉइड नहीं करना चाहिए, इसके बारे में हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पर हम जो डोर कंसिडर करेंगे उसका साइज होगा तीन फीट बाय सात फीट। अब ये जो डोर का कॉस्ट है बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। पहली चीज डोर की डेंसिटी, दूसरी चीज उसकी थिकनेस, उसके बाद में आप कौन से कंपनी का डोर इस्तेमाल करते हो, ऐसे सभी फैक्टर पे डिपेंड करता है कि आपको WPC का डोर लगवाने के लिए कितना खर्चा आ सकता है। पर यहाँ पर आपको एक आइडिया देने के लिए हम एक अप्रोक्सीमेट कॉस्ट मान के चलेंगे। तो दोस्तों, जब कॉस्ट के बारे में हम बात करते हैं तो इसका कॉस्ट दो टाइप से आपको निकालना पड़ेगा, एक जो है प्लेन शटर का कॉस्ट और दूसरा जो कि है डोर फ्रेम का कॉस्ट। तो पहले ये जान लेते हैं कि तीन बाय सात की WPC की डोर फ्रेम हमें कितने रुपए तक मिल सकती है। तो इसके लिए आपको चार हजार से लेके पांच हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। और अगर आप इस डोर फ्रेम के लिए WPC का शटर लेना चाहते हो तो आपको सात हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। अगर हम डोर फ्रेम और शटर का कॉस्ट जोड़ लेते हैं तो हमें ग्यारह हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। इसके बाद जो कारपेंटर और हार्डवेयर, इन दोनों का कॉस्ट हम जोड़ लेते हैं जो कि दो हजार रुपए तक हम कंसिडर करते हैं। इन सभी कॉस्ट को जब हम जोड़ लेते हैं तो हमारा फाइनल आंसर आ जाता है तेरह हजार रुपए तक। यानी कि अगर आप तीन बाय सात का WPC का डोर लगाते हो तो आपको दस हजार से लेके तेरह हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। तो ये तो हो गई कॉस्ट की बात। पर जब भी आप WPC डोर लेने वाले हो तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज अगर आपको कोई देख लेनी चाहिए तो वो है उस डोर की डेंसिटी। अगर आप कम डेंसिटी वाला WPC डोर अपने घर के अंदर लगा लेते हो तो आगे चल के उसमें स्क्रू निकलने जैसी समस्या निर्माण हो जाती है, जिस वजह से बार-बार आपको मेंटेनेंस करना पड़ता है। अगर आप इस चीज से बचना चाहते हो तो आपको क्या करना है, कम से कम आपका जो WPC डोर है उसकी डेंसिटी साढ़े सात सौ केजी पर एम क्यूब होनी चाहिए। उससे ज्यादा है तो अच्छी बात है। WPC में आपको अलग-अलग डेंसिटी वाले डोर मिल जाते हैं, जैसे कि सात सौ, आठ सौ, नौ सौ, हजार केजी पर एम क्यूब तक, तो आप उनके तरफ भी जा सकते हो। तो WPC डोर का सबसे पहला फायदा तो ये आ जाता है कि ये हंड्रेड परसेंट वाटरप्रूफ होते हैं, यानी कि पानी का इसके ऊपर कोई भी असर नहीं होता है। इसी वजह से इनका इस्तेमाल आप रेगुलर जगह पर तो कर सकते हो, पर जहां पर पानी होता है वहां पर भी आप इन डोर का इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे कि बाथरूम हुआ, टॉयलेट हुआ, ऐसी जगह पर भी इन डोर को लगाने के बाद आपको कोई भी दिक्कत दिखाई नहीं देगी। जैसा कि हम जानते हैं, जब हम बाथरूम, टॉयलेट जैसी जगह पर वुडन डोर लगाते हैं तो पानी की वजह से ऐसे डोर जल्दी खराब हो जाते हैं। तो ऐसी दिक्कत आपको डब्ल्यूपीसी डोर में दिखाई नहीं देती है। इसी वजह से ऐसी जगह पर डब्ल्यूपीसी डोर एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। ये जो लकड़ी के डोर्स है, इनमें और भी एक दिक्कत होती है जिसकी वजह से आगे चल के आपको डोर बदलवाना पड़ता है, जो कि है टर्माइट। ये जो लकड़ी के डोर्स होते हैं, इनमें बहुत जल्दी दीमक की समस्या दिखाई देने लगती है, जिस वजह से लकड़ी का पूरा दरवाजा खराब हो जाता है, कमजोर हो जाता है और आगे चल के आपको उसे बदलवाना पड़ता है। पर ऐसी दिक्कत आपको डब्ल्यूपीसी डोर फ्रेम में दिखाई नहीं देगी, क्योंकि ये टर्माइट प्रूफ होते हैं। दीमक जैसी समस्या का इसके ऊपर कोई भी असर नहीं होता है। वैसे तो ये जो डब्ल्यूपीसी डोर है, इनका अगला एडवांटेज ये आ जाता है कि ये लगभग जीरो मेंटेनेंस माने जाते हैं। और जैसा कि हम जानते हैं, जब हम डोर का इस्तेमाल करते हैं तो उसके ऊपर अच्छे खासे स्क्रैचेस दिखाई देने लगते हैं, पर ऐसी दिक्कत आपको डब्ल्यूपीसी डोर में दिखाई नहीं देगी। ये जो डब्ल्यूपीसी डोर होते हैं, ये स्क्रैच प्रूफ होते हैं। और टेम्परेचर में चेंजेस होने के कारण कभी-कभी आपने ऐसा देखा होगा कि जो वुडन डोर है वो बेंड हो जाते हैं, या फिर आपको या फिर उन्हें बंद करने में या फिर खोलने में आपको अच्छी खासी दिक्कत होती है। तो वैसी बेंड जैसी समस्या आपको डब्ल्यूपीसी डोर में दिखाई नहीं देगी, क्योंकि टेम्परेचर की वजह से इनके साइज और शेप में जल्दी चेंजेस नहीं होते। और इन डब्ल्यूपीसी डोर का सबसे बड़ा एडवांटेज अगर कोई है तो वो है उनकी लाइफ। कंपनी आपको 25 साल से लेकर 30 साल तक वारंटी प्रोवाइड करती है, पर जैसा कि हमने देखा, इन्हें बनाने के लिए वुडन पाउडर और प्लास्टिक का इस्तेमाल किया जाता है और ये जो प्लास्टिक होता है सालों साल तक इसमें आपको कोई भी दिक्कत दिखाई नहीं देती है। इसी वजह से ये जो डब्ल्यूपीसी डोर है, इनमें आपको 40 से लेकर 50 साल तक कोई भी दिक्कत दिखाई नहीं देगी। अब ये जो डब्ल्यूपीसी डोर है, इनमें आपको अलग-अलग टाइप की फिनिशिंग भी मिलती है, जैसे कि ग्लॉसी फिनिश अगर आप चाहते हो तो ग्लॉसी फिनिश के तरफ जा सकते हो, मैट फिनिश के तरफ जा सकते हो, और आपको वुडन टाइप टेक्सचर चाहिए तो उसके तरफ भी आप जा सकते हो। चाहे तो आप इनके ऊपर डिजिटल प्रिंट भी कर सकते हो। ऐसे बहुत सारे ऑप्शन आपको डब्ल्यूपीसी डोर में मिल जाते हैं। और साथ में अगर आप चाहो तो इनके ऊपर आप लैमिनेट लगा सकते हो, विनियर लगा सकते हो, आपके हिसाब से आप इसके ऊपर पेंट भी कर सकते हो। यानी कि यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन डब्ल्यूपीसी डोर में मिल जाते हैं। अगर आप डब्ल्यूपीसी डोर लेने वाले हो तो आपको डिसएडवांटेजेस के बारे में भी पता होना चाहिए। तो इन डब्ल्यूपीसी डोर का सबसे पहला डिसएडवांटेज ये आ जाता है कि जिस तरह से लकड़ी की डोर फ्रेम या फिर जो फ्लश डोर होते हैं वो आपको हर जगह पर मिल जाते हैं, पर जब हम डब्ल्यूपीसी डोर की बात करते हैं तो ये सभी जगह पर इजीली अवेलेबल नहीं है। और एक चीज अगर आपने नोटिस की होगी तो जो लकड़ी की डोर फ्रेम और फ्लश डोर के कंपैरिजन में इसका जो कॉस्ट है वो थोड़ा सा ज्यादा होता है। तो दोस्तों इन सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट को कंसिडर करने के बाद आपको डब्ल्यूपीसी डोर के ऑप्शन की तरफ जाना चाहिए। तो क्या आप अपने घर के लिए डब्ल्यूपीसी डोर लगवाना पसंद करोगे? कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। और अगर आप ये जानना चाहते हो कि 2024 में आपको डोर बनाने के लिए कितना खर्चा आएगा तो इसकी हमने एक सेपरेट वीडियो बना के रखी है। आई बटन में मैं उस वीडियो की लिंक दे दूंगा, आप उस वीडियो को भी जाकर देख सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो बहुत ज्यादा ही अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और ये जो तीनों वीडियो है इनमें से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकती है।